हलो दोस्तों मैं हूँ दुर्गे साहनी और स्वागत है आपका हमारे चैनल प्रेयोगी ज्यान में तो दोस्तों हम एक वीडियो स्रीज बना रहे हैं जिसमें हम सीखने वाले हैं कम्प्लीट जावास्क्रिप्ट तो इसके प्रिवेस वीडियो में हमने सीखा एरे क्या होता है इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं लूपिंग ठीक है और हमरे पास option है वाइल दुवाइल और फॉर का तो हम देखेंगे इसको हम कैसे यूज करेंगे जावास्क्रिप्ट के अंदर सबसे पहले हम डिसक्स करते हैं लूपिंग स्रॉक्चर क्या है और इसकी नीट क्यों ह तो looping structure लूप क्या होता है कि एक ही statement को multiple times execute कराना अगर आप चाहते हो तो आप loop use करोगे for example जैसे कि हमने previous वीडियो में देखा कि अभी हमारे पास एक array है और इस array की values हमें print करनी है तो अभी हमारे पास यह तीन values है तो हम तीन बार हमने statement लिग दिया और हमारे काम हो गया बट अगर यह value 100 होगी या फिर 1000 होगी तो हम क्या 1000 बार लिखते बैटेंगे statement नहीं न इसलिए फिर हम क्या करते हैं लूप यूज़ करते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ कि लूप यूज़ कैसे करते हैं और लूप यूज़ करने के basic कुछ rules है जैसे कि आपको यह पता हूँ आपका loop start कहां से होगा आपको loop end कहां पे होगा और आपको किस तरह से अपने loop को बढ़ाना है ठीक है तो सबसे पहले आपको initialize करना पड़ेगा आपको loop जो भी है उसके बद आप अपना loop looping structure यूज करोगे फिर यहां पे आप condition लिखोगे या फिर exit point लिखोगे फिर इसका block of statement चालू होगा और यहा कि मैंने iteration में हमने बता दिया कि एक हम i variable यूज कर रहे हैं और इसको start करते हैं one से initialization हो गया हम एक simple example देखते हैं कि एक से 10 तक हमको print करना है उसका condition हम यह लिखेंगे हमें पता है कि 10 ठीक है तो जब तक i की value 11 से छोटी है तब तक यह loop घूमना चीगे ठीक है अब यह value यहा यहां पर iteration का way भी हमको बताना पड़ेगा तो हम कह देंगे i++ तो एक बार यह i1 होगा फिर 2 होगा फिर 3 फिर 4 ऐसे करते करते एक बार इसकी value 11 हो जाएगी और condition false हो जाएगी और यह बाहर चला जाएगा लोग से ठीक है और print करने के लिए हम use करते हैं console.log और यहां पर हमने जैसे एक भी चीज भूल जाते हो जैसे कि आप भूल गए i++ करना तो यह क्या होगा यह loop infinite यह जो भी आपकी file है यह infinite loop में चला जाएगा और यह execute होता ही रहेगा जैसे कि देखिए यह इतने time execute हो चुका है ठीक है और यह infinite loop में चला गया तो इसलिए आपको यह तीनों point and the way you iterate ठीक है ठीक है ठीक है तो अभी यह हो गया while loop अगर मान लिए आपको 10 to 1 print करना है तो आप किस तरह से करोगे तो आपका starting point हो गया 10 और आपका exit point हो जाएगा जब तब तक इसकी value जीरो से बड़ी है तब तक यह loop घुमना चाहिए और इस case में आप इसको क्या करोगे minus minus तब इसकी value घटेगी नहीं तो यह condition कर भी reach नहीं होगी और फिर से infinite loop में चला जाएगा ठीक है तो अब अगर आप इस page को refresh करोगे तो आपको दीखेगा यहाँ पे refresh करिए 10-9-8-7-1 ठीक है तो इस तरह से आप loop यूज कर सकते हो अगर जैसे कि हमने पुराने फाइल में देखा था यह array है और इसकी value अगर आपको print करनी है ठीक है यह हमारे पास array है और इसकी value हम print कराना चाहते है तो हमने जो पिछली बार यूज किया था वह इ अगर आप देखोगे यहाँ तो यह सिर्फ 0,1,2 इंडेक्स बढ़ रहा था ठीक है तो इंडेक्स की जगब पे हम क्या करेंगे i यूज करेंगे तो यह क्या करेगा यह हमारा array का value print करेगा बट इस case में आपको condition change करनी पड़ेगी और आपको starting point बताना पड़ेगा तो starting point हमें पता है कि index always start from array index always start from 0 आपने 0 बता दिया condition क्या होगी जब तक आपकी i की value less than है पिछली बार हमने देखा था कि num.property होती है length अगर आप यह बताते हो जब तक इसकी value इससे छोटी है तब तक इसकी अंदर जाके यह print करो और इसको आप कर दोगे plus plus ठीक है देखते हैं क्या यह print करता है हमारी value ठीक है तो इस तरह से आप अब इसके इसके अंदर आप doesn't matter कितनी value है ठीक है ऐसी आपके पात बहुत सारी values है जितना भी लंबा आपका array होगा कोई फर्क नहीं पड़ता यह उतनी बार values को print करेगा ठीक है तो इस तरह से आप looping structure use कर सक करते हो do while में क्या होगा यह while जो statement है यह नीचे आ जाएगा और यहां पे सिर्फ आप do लिख दोगे बस इतना ही करना है आपको यह करने के बाद आपका यह हो गया और आप refresh करोगे page को तो आपको कोई difference नहीं दिखेगा तो do और while में difference क्या है देखिए while में यह condition यहां पे तो अगर condition पहली बार में satisfy नहीं हुई तो loop के अंदर ही नहीं जाएगा ठीक है और अगर do while आप यूज कर रहे हो तो condition पहली बार तो अंदर जाएगा ही जाएगा क्योंकि यहां पे कोई condition नहीं है यह अंदर जाएगा यह काम करेगा और condition अगर satisfy हुई तो वापर से अंदर जाएगा अगर condition fail होई तो यह बहार चला जाएगा ठीक है यह difference होता है do and do while में sorry while में और do while में अगर initial level पे condition चेक होती है और do while में बाद में condition चेक होती है ठीक है वैसे ही एक और loop हमारे पास है for तो for को आप कैसे यूज करोगे देखी यह तीनों चीज़ों को अभी आप initialization condition or increment यह तीनों अलग अलग जगह पे यूज करते हो ठीक है for में क्या होता यह तीनों चीजों को एक वी जगह पे combine कर दिया जाता है अगर मैं example देखा हूँ आपको तो आप ऐसे लिखोगे for ठीक है और यहां पर opening and closing parenthesis अब यहां पर जैसे मैंने बताया तीन statement है यहां पर त सेमि कॉलरर तीसरा statement के पाद सेमि कॉलर नहीं लगाूगऑ यह पर हैं इसको भी निकाल दो यहां से अपिसको भी निकाल आप इसको भी निकाल दो आप सिर्भ यह पर वारियावल को बनाके रख दो ठीक है initialize हम यहां कर लेंगे और यह condition यहां से हटा दो यह हो गया आपका for ठीक है तो देखा आपने initialization यहां पर आ गया condition भी यहीं पर आ गयी और increment and decrement जो भी आप करोगे जो भी वे रहेगा आपका iterate करने का वो भी यहीं पर आ गया अब अगर आप इस webpage को refresh करते हो तो आपको कोई reference नहीं दीखेगा यह सेम उसी तरह से आपकी value को print कर रहा है ठीक है तो इस तरह से आप use कर सकते हो for और एक तरीका होता है for each भी आप use कर सकते हो arrays के साथ या फिर अगर आपका object है उसके साथ में बट वो चीज़े हम आगे देखेंगे detail में जब हम objects वगरा सीखेंगे तब ठीक है तो I hope कि आपको यह समझ में आया होगा कि loops क्या होता है loops क्यों important है और यह हम while do while in for कैसे use करेंगे हमारे program में तो अगली वीडियो में आपको दिखाऊंगा built-in functions building function में से हम देखेंगे number functions, string functions ऐसे जो functions से वो हम सीखेंगे और उसको detail में कैसे use करेंगे वो सीखेंगे तो उम्मीद करूँगा कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आ रही है तो आप हमारे चैनल को subscribe करिए वीडियो इसको like करिए इसको share करिए और अगर आपको कुछ doubt से तो हमें comment box में बताइए तो मिलते हैं अगली वीडियो में नए concept के साथ thank you very much guys for watching